Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस full course on environment by Shankar IAS academy को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। chapter 21 को आज हम लोग जो है इस बुक के स्टार्ट करने वाले हैं, जो है mitigation strategies को लेकर। ठीक है, पिछले लेक्चर तक हम लोगों ने जो है चैप्टर नंबर ट्वेंटी जो था कि impact of climate change India, यानी कि इंडिया में जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, उसका इंडिया के ऊपर या भारत के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, अलग-अलग सेक्टर्स में हमने वो चीजें बात करी। ठीक है, आज हम लोग जो है नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 21, जो रहेगा mitigation strategies को लेकर। इसमें बेसिकली हम लोग mitigation strategies का मतलब क्या होता है, mitigation strategies का मतलब होता है कि किसी चीज से निपटने के क्या तरीके हो सकते हैं, क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है। ठीक है, अब निपटना किस चीज से है, अभी तक जो कुछ पिछले लेक्चर्स हुए हैं उनमें से आप समझ चुके होंगे, जैसे कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ओशन एसिडिफिकेशन हो रहा है, ओजोन डिप्लीशन हो रहा है, इन सबसे काफी सारे प्रॉब्लम्स जो है वो आ रही हैं। अब उनसे कैसे निपटा जाएगा, उसके लिए mitigation strategies क्या होंगी, स्पेसिफिकली हम लोग यहाँ पर बात करेंगे जो Carbon एमिशन होता है, यानी कि जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है, या स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं जो Carbon का एमिशन होता है, Carbon का उत्सर्जन है, उसको किस तरीके से निपटा जाए, उसके लेकर यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजीज बनाई गई हैं, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो चैप्टर थोड़ा सा लंबा है, मोस्ट प्रोबेबली दो पार्ट में इसको लेकर हम लोग चलेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फायदा है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी तरफ से जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट हो तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। और पूरे के पूरे इस वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। वहां पर आपको क्या-क्या मिलेगा कोर्स में, आपको सारे के सारे वीडियोस मिलेंगे, एक तो बिना किसी ऐड के एडवर्टाइजमेंट फ्री वीडियोस मिलेंगे, साथ ही साथ चैप्टर वाइज पीडीएफ नोट्स मिलेंगे जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार, जब चाहें आप उनको पढ़ सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। साथ ही साथ चैप्टर वाइज क्विजेस भी जो है वहां पर अपडेट किए जाएंगे, सो that कि आप एक ओवरऑल तैयारी इस सब्जेक्ट की हमारे प्लेटफॉर्म के साथ कर सकें। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है कोर्स का, वहां पर जाके आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। मोस्ट अफोर्डेबल रेट्स में और काफी रीजनेबल रेट्स में वो कोर्स अवेलेबल है, तो वहां पर जाके आप उस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं और ये सारे बेनिफिट्स का लाभ जो है वो ले सकते हैं। तो चलिए फिलहाल हम लोग जो है chapter 21 mitigation strategies को पार्ट 1 के साथ स्टार्ट करते हैं।
देखिए यहां पर जो सबसे पहला टर्म दिया गया है जो हमें समझना है, इस तरीके के ही कुछ टर्म्स जो है वो हमें यहां पर समझने हैं और यही बेसिकली आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है ना। सबसे पहला जो टर्म यहां पर दिया गया है that is your carbon sequestration, इसको बोलते हैं सिक्वेस्ट्रेशन, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए carbon capture and storage, also known as CCS, that is carbon capture and storage या फिर Carbon Sequestration. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब देखिए, आप इसको अगर सिंपल शब्दों में Carbon Sequestration तो आपसे तो आप समझ पा रहे होंगे, I don't know कितना, पर Carbon कैप्चर और स्टोरेज से आप समझ रहे हैं, यानी कि जो भी Carbon एमिट हो रहा है उसको हमें क्या करना है, कैप्चर करना है। किसी भी चीज को कैप्चर करने का मतलब क्या होता है, उसको पकड़ना है, ठीक है, कैप्चर करना है और उसको फिर पकड़ने के बाद क्या करना है, स्टोर करना है। जैसे मान लीजिए कोई जंगली जानवर जंगल में घूम रहा है, ठीक है, काफी उत्पात मचा रहा है, तो हमने क्या करना है, उसको पकड़ना है, कैप्चर करना है और पिंजरे में कैद करना है, क्योंकि Carbon भी एक तरीके से जंगली जानवर की तरह ही है, है ना, काफी ज्यादा घूम रहा है Carbon अलग अलग फॉर्म्स में और काफी ज्यादा उत्पात मचा रहा है, क्लाइमेट चेंज में काफी ज्यादा जो है अपना इम्पैक्ट डाल रहा है। तो हमें क्या करना है, उस Carbon को जो जंगली जानवर की तरह Carbon घूम रहा है उसको पकड़ना है और उसको पिंजरे में बंद करना है। तो बस इतना सा आप समझ जाइए तो आप समझ जाएंगे Carbon Sequestration क्या है। बाकी सारी तो चीजें जो दी गई हैं वो उसकी टेक्निकल डिटेल्स हैं, ठीक है, वो हम समझेंगे। तो सबसे पहले यहां पर यही दिया गया है, describe the technologies design to tackle global warming. अब ऑब्वियस सी बात है, अगर हम Carbon को स्टोर कर रहे हैं या कैप्चर कर रहे हैं तो हम सबसे पहले हमारा मेन मुद्दा क्या रहेगा या हमारा मेन जो टारगेट एरिया रहेगा वो क्या रहेगा कि हमें ग्लोबल वार्मिंग जो है उसको क्या करना है, टैकल करना है। कैसे? By capturing CO2। CO2 को पावर स्टेशंस में, इंडस्ट्रियल साइट्स में और even directly from the air and permanently storing it underground. देखिए वही चीज जो है मैंने आपको ऊपर वर्ड से समझाई कि कैसे कैप्चर करना है और कैसे स्टोर करना है, ठीक है। सबसे पहली बात तो यह है Carbon को in the form of carbon dioxide हम लोग कैप्चर करेंगे, कहां पर, जो हमारे पावर स्टेशंस होते हैं वहां पर, ठीक, जो इंडस्ट्रियल साइट्स होती है वहां पर, या फिर हम डायरेक्टली एयर में, क्योंकि एयर में बहुत सारा Carbon डाइऑक्साइड है, उसको हमें डायरेक्टली कैप्चर करना है और परमानेंटली स्टोर करना है अंडरग्राउंड। अब ये किस तरीके से होता है ये सारा का सारा टेक्निकल डिटेल्स है, ठीक है। जितना हमारे स्कोप में होगा इस सब्जेक्ट में, इस कोर्स में, इस लेवल पर, उतना हम पढ़ेंगे जितना हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, ठीक है। अब ज्यादा टेक्निकल डिटेल्स में हमें जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में आप लोगों से इससे ज्यादा पूछा भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो carbon sequestration describes long term storage of carbon dioxide. अब ऑब्वियस सी बात है, यहां पर जो वर्ड आया है that is the permanent, permanent से ही आप समझ सकते हैं कि ये लॉन्ग टर्म तो अपना आप ही हो जाएगा, है ना। लॉन्ग टर्म स्टोरेज है, किसका है, Carbon डाइऑक्साइड का या फिर अदर फॉर्म्स ऑफ Carbon. तो ध्यान रखना है, ठीक है।
ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि Carbon Sequestration जो है वो ओनली CO2 के लिए नहीं होता, ठीक है, ध्यान रखेंगे सिर्फ और सिर्फ Carbon डाइऑक्साइड के लिए नहीं होता। कभी आपसे ये पूछा जा सकता है कि Carbon Sequestration refers to the capture and storage of Carbon dioxide only, तो it is not for Carbon dioxide only, बल्कि Carbon डाइऑक्साइड भी हो सकता है या बाकी और फॉर्म्स ऑफ Carbon भी हो सकता है, ठीक है। और क्यों कैप्चर करना है, क्यों स्टोर करना है, ताकि या तो हम जो ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम है या तो उससे निपट सकें, और अगर मान लीजिए हम उससे बहुत ज्यादा हद तक निपट नहीं भी पा रहे हैं तो हम उसको क्या कर सकें, डिफर कर सकें, ठीक है। यानी कि जितना लेवल Carbon डाइऑक्साइड का 10 साल में बढ़ सकता है हम उसको डिफर कर सकें और कोशिश करें कि उतना ही लेवल जो है वो 20 साल में या 30 साल में बढ़े, तो उससे भी क्या होगा, थोड़ा सा ग्लोबल वार्मिंग जो है वो आगे बढ़ जाएगी, थोड़ा कम होगी, ठीक। I hope यहां तक आप समझ पा रहे हैं। चलिए आगे देखेंगे। It has been proposed as a way to slow the atmospheric and marine accumulation of greenhouse gases which are released by burning fossil fuels, ठीक है। यानी कि एक ऐसा तरीका प्रपोज किया गया है जिससे हम लोग क्या है, जो ग्रीन हाउस गैसेस का एक्यूमुलेशन हो रहा है, चाहे एटमॉस्फेयर में हो चाहे मरीन में हो, यानी कि चाहे वो एक्वेटिक एरियाज में हो चाहे वो एरियल हो एटमॉस्फेयर में हो, उसको हमें क्या करना है, उसको स्लो करना है, ठीक है। और ये ग्रीन हाउस गैसेस कहां से आती है ये तो हमें पीछे से पता ही है, और एक जनरल अंडरस्टैंडिंग भी हमारी है कि जो फॉसिल फ्यूल्स हमारे हैं जैसे कोल, ऑयल, पेट्रोलियम, हम इनको जला रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, काफी ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस रिलीज हो रही हैं, और उन ग्रीन हाउस गैसेस को हमें क्या करना है, उसके एक्यूमुलेशन को स्लो डाउन करना है। तो उसका ही एक तरीका है, that is CCS, carbon capture and storage, या फिर इसको बोला जाता है Carbon Sequestration, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे सिंक्स। अब ये सिंक्स क्या है, देखिए Carbon Sequestration may be carried out by pumping carbon into carbon sinks, an area that absorb carbon. तो आपको यह समझना है कि what is a carbon sink, it is an area that absorbs carbon, ठीक, एरिया जो Carbon को एब्जॉर्ब करता है। अब इसमें कुछ तो नेचुरल सिंक्स हैं या फिर कुछ आर्टिफिशियल सिंक्स भी हो सकते हैं। तो नेचुरल सिंक्स की अगर हम बात करें तो वो क्या है, जैसे ओशियंस, ठीक है, oceans behave as a natural sinks, forest behave as a natural sink, जो सॉइल होती है मिट्टी वो भी एक नेचुरल सिंक है। आर्टिफिशियल सिंक्स की अगर हम बात करें तो डिप्लीटेड ऑयल रिजर्व्स, ऐसे ऑयल रिजर्व्स जो अब काम में नहीं लिए जाते, जो डिप्लीटेड है, ठीक है। अनमाइनेबल माइंस, ऐसी माइंस जिनको अब माइन नहीं किया जाता, they also act as a carbon sinks, but that is the type of artificial carbon sinks, ठीक। चलिए आगे देखिए, carbon capture has actually been in use for years. Carbon capture जो है इसको काफी समय से जो है वो किया जा रहा है, ये कोई एज सच कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं है। The oil and gas industries have used carbon capture for decades as a way to enhance oil and gas recovery. जो ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज होती है उन्होंने Carbon कैप्चर को बहुत दशकों तक या बहुत दशकों से उसका यूज किया है ताकि वो जो अपनी ऑयल और गैस की रिकवरी है उसको क्या कर सके, उसको इनहेंस कर सके।
Only recently have we started thinking about capturing carbon for environmental reasons. लेकिन अभी तक जो भी ये ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज कर रही थी, Carbon को कैप्चर कर रही थी, वो कोई एनवायरमेंटल रीजंस की वजह से नहीं थी। जैसे अब तो हम बात कर रहे हैं कि हमें Carbon को क्या कहते हैं कैप्चर करना है, स्टोर करना है, क्यों? ताकि हम ग्लोबल वार्मिंग से लड़ सकें, उसको टैकल कर सकें। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, ठीक है। टेक्नोलॉजी पुरानी है, लेकिन इसका जो एक यूज है, जो एक यूज हो रहा है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को बचाने के लिए या एनवायरमेंटल कारणों के लिए, वो रिसेंटली ही स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब कुछ तीन मुख्य स्टेप दिए गए हैं, थ्री मेन स्टेप्स दिए गए हैं for carbon capture and storage. वो क्या क्या है देखिए, सबसे पहला तो यह है कि हमें ट्रैप करनी है और सेपरेट करना है Carbon डाइऑक्साइड को अदर गैसेस से, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, अब जैसे ऑब्वियस सी बात है, अगर हम एयर को कैप्चर कर रहे हैं, ठीक है, एयर को कैप्चर कर रहे हैं या हम कहीं से स्मोक को कैप्चर कर रहे हैं, कुछ भी अगर हम कैप्चर कर रहे हैं तो उसमें ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ Carbon डाइऑक्साइड ही होगी, ठीक है, उसमें Carbon डाइऑक्साइड होगी, बहुत सारी और गैसेस भी होंगी। अब हम ग्रीन हाउस गैसेस बोलते हैं तो green house gases is not only carbon dioxide, ठीक है ना, उसमें बहुत सारी गैसेस होंगी। तो हमें क्या करना है कि पहले उस पूरे के पूरे मिक्सचर को ट्रैप करना है और उसमें से फिर Carbon डाइऑक्साइड को सेपरेट करना है, ठीक। उसके बाद जो सेपरेटेड Carbon डाइऑक्साइड है उसको हम क्या करेंगे, उसको हम ट्रांसपोर्ट करेंगे टू अ स्टोरेज लोकेशन, क्योंकि इसमें मेजर पार्ट आपको समझना है दो है, ठीक है ना, सीसीएस है, that is carbon capture and storage. तो पहले तो हमने कैप्चर कर लिया, Carbon डाइऑक्साइड को अलग कर लिया, फिर उस कैप्चर्ड CO2 को हम उस स्टोरेज लोकेशन पे भेजेंगे जहां पर हमें उसको स्टोर करना है, ठीक है। और तीसरा फिर स्टेप वही आ जाएगा कि storing that CO2 far away from the atmosphere. फिर हमें क्या करना है, उसको एटमॉस्फेयर से दूर, क्योंकि एटमॉस्फेयर के पास अगर हम उसको क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, तो हो सकता है वो फिर से एटमॉस्फेयर में चली जाए और हमारी सारी जो मेहनत है वो बर्बाद हो जाए, ठीक है। तो हमें उसको एटमॉस्फेयर से काफी दूर क्या करना है, स्टोर करना है, ठीक है। हम उसको अंडरग्राउंड भी कर सकते हैं, यानी कि हम उसको जमीन के अंदर भी जो है वो स्टोर कर सकते हैं और डीप इन द ओशियन भी कर सकते हैं। अब ये देखिए एक एक पॉइंट जो मैं आपको यहां पर बता रहा हूं, एक एक वर्ड जो मैं आपको बता रहा हूं, वो आप लोगों के एग्जाम में स्टेटमेंट फॉर्म में क्वेश्चन में आ सकती है। ध्यान रखिएगा कि Carbon जो स्टोरेज है, Carbon Sequestration में जो Carbon स्टोरेज हो रही है वो सिर्फ अंडरग्राउंड होती है या सिर्फ लैंड के अंडर में होती है, ऐसा स्टेटमेंट में आ जाए तो समझ जाइएगा गलत है। क्यों? क्योंकि डीप इन द ओशियन भी होती है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए Types of Sequestration. अब कुछ Types of Sequestration है। There are a number of technologies under investigation for sequestering carbon from the atmosphere, और इनको भी हम जो है तीन मेन कैटेगरीज में डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहला है Ocean Sequestration, ठीक है। Ocean Sequestration मतलब क्या है कि carbon stored in oceans through direct injection और फर्टिलाइजेशन, ठीक है। बस इतना ही इसको ध्यान रखेंगे कि Carbon जो ओशियन में स्टोर हो रही है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे Ocean Sequestration, ठीक। अगला हो गया आपका Geologic Sequestration, geologic basically आप समझ सकते हैं जियोलॉजिक, ठीक है, natural pore spaces in geologic formations serve as reservoir for long term carbon dioxide storage. जो हमारे जियोलॉजिक फॉर्मेशंस होते हैं उसको एज अ रिजर्वायर यूज किया जाता है ताकि हम उसमें लॉन्ग टर्म में लंबे समय तक Carbon डाइऑक्साइड को वहां पर स्टोर कर सकें, ठीक है। इसके बाद आ जाएगा हमारा Terrestrial Sequestration. अब टेरेस्ट्रियल आप समझ सकते हैं लैंड में, ठीक है, मतलब आप ये समझिए कि ओशियन वाला तो आपका हो गया डीप ओशियन में, जियोलॉजिक आपका हो गया लैंड के अंडरग्राउंड में, और टेरेस्ट्रियल मतलब हो गया आपका लैंड पे यानी कि सरफेस पे, ठीक है। इसमें यही लिखा गया है कि large amount of carbon is stored in soils and vegetation, यानी कि जो मिट्टी है, ठीक है, उस पर स्टोर कर सकते हैं, जो वेजिटेशन है, जो उस पर पेड़ पौधे उग रहे हैं उस पर कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे क्या है, एक नेचुरल Carbon Sink से हम यहां पर भी Carbon को लार्ज अमाउंट में स्टोर कर सकते हैं, that is the category terrestrial sequestration, ठीक है। Increasing carbon fixation through photosynthesis, slowing down और reducing decomposition of organic matter and changing land use patterns या practices can enhance carbon uptake in these natural sinks. तो हम ये चीजें अगर करें, हम फोटोसिंथेसिस में Carbon डाइऑक्साइड तो यूज होती है, ठीक है ना, उसकी हम फिक्सेशन को बढ़ाएं, मतलब उसकी टेक्नोलॉजीज हैं, उस पर जाने की हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। हमको यहाँ पर साइंटिस्ट बनने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, साइंटिस्ट बनने के लिए अगर आपको पढ़ना पड़ेगा तो उसके लिए तो फिर अलग ही लेवल पर पढ़ाई होगी, है ना। हम तो सिर्फ यहाँ पर जो हमारे एग्जाम की डिमांड है हम उसके हिसाब से यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना है कि Carbon फिक्सेशन थ्रू फोटोसिंथेसिस को अगर हम बढ़ाएंगे तो उससे भी जो है क्या होगा कि Carbon का कैप्चर बढ़ेगा, ठीक है। या फिर हम जो हमारा ऑर्गेनिक मैटर की डिकम्पोजिशन है, क्योंकि हमें पता है कि जो ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन होता है उससे भी क्या है, उससे भी Carbon डाइऑक्साइड रिलीज होती है, तो या तो हम उसको स्लो डाउन करें या फिर हम इसको कम करें, ठीक है। जो हमारा लैंड यूज पैटर्न है उसको हम थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करें, तो इनसे क्या है कि जो Carbon अपटेक होगा इन नेचुरल सिंक्स में, कौन से सॉइल है, आपका वेजिटेशन है, वो बढ़ जाएगा, ठीक। अब इसमें से जो तीन हमने बताए हैं आपको, ओशियन, जियोलॉजिक और टेरेस्ट्रियल, इनमें से जो Geologic Sequestration है is thought to have the largest potential for near term application, यानी कि सबसे ज्यादा जो Carbon कैप्चर हो सकती है या स्टोर हो सकती है वो कहां पर हो सकती है, विद इन दी लैंड, या फिर आप कह सकते हैं अंडरग्राउंड, ठीक है। तो Geologic Sequestration जो है उसमें लार्जेस्ट पोटेंशियल माना गया है, ठीक है। अब ये जो Geologic Sequestration है इसके ही ट्रैपिंग मैकेनिज्म्स के बारे में अगर हम समझें तो सबसे पहला है हाइड्रोडायनामिक ट्रैपिंग। हाइड्रोडायनामिक ट्रैपिंग में क्या है देखिए, carbon dioxide can be trapped as a gas under low permeability cap rock, much like natural gases stored in gas reservoirs, ठीक है। अब आपको पता होगा कि नेचुरल गैस कहाँ होती है, जो आपने देखा है या आपको पता है कि जो हमारे सरफेस के अंडरग्राउंड जो पत्थर वगैरह होते हैं, ठीक है, जो रॉक्स होते हैं, उनमें पाई जाती है अंदर, ठीक है ना, जो हमें बेसिकली हम जिसको समझते हैं कि जियोथर्मल एनर्जी के फॉर्म में भी अंदर जो होती है, है ना, तो वहीं पर हम क्या है Carbon डाइऑक्साइड को भी क्या कर सकते हैं, ट्रैप कर सकते हैं, दैट इज हाइड्रोडायनामिक ट्रैपिंग। ठीक, सॉल्युबिलिटी ट्रैपिंग का मतलब है, आप इस वर्ड से ही समझ सकते हैं, सॉल्युबिलिटी या सॉल्यूशन। इसमें क्या है कि हम Carbon डाइऑक्साइड को किसी लिक्विड में डिसॉल्व कर दें, जैसे हम किसी वाटर में या ऑयल में उसको डिसॉल्व कर दें, ठीक, ये भी एक तरीका है। तीसरा तरीका है Carbon mineral carbonation. Mineral carbonation में क्या है कि Carbon डाइऑक्साइड को हम किसी मिनरल के साथ रिएक्ट कराएं, ठीक है, किसी मिनरल के साथ, किसी फ्लूइड के साथ, किसी ऑर्गेनिक मैटर के साथ इसको रिएक्ट कराएं टू फॉर्म स्टेबल कंपाउंड्स या फिर मिनरल्स, जैसे कि कैल्शियम के साथ करा सकते हैं, आयरन के साथ करा सकते हैं, मैग्नीशियम के साथ करा सकते हैं, और सारे के सारे जो कार्बोनेट्स बनेंगे दे विल बी स्टेबल, और वहां पर Carbon क्या होगी, स्टोर रहेगी। ठीक है, Carbon dioxide can be effectively stored in the earth's subsurface by hydrodynamic trapping and solubility trapping. Usually a combination of the two is most effective. अब सरफेस के अंदर, सब सरफेस मतलब बिलो द सरफेस, तो बिलो द सरफेस हम इसको दो ही तरीके से रख सकते हैं, क्योंकि मिनरल कार्बोनेशन तो आप कहीं पर भी कर सकते हैं, है ना। कैल्शियम के साथ आप Carbon, Carbon डाइऑक्साइड को रिएक्ट कराएंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट बन जाएगा, आयरन के साथ कराएंगे तो आयरन कार्बोनेट बनेगा, मैग्नीशियम के साथ कराएंगे तो मैग्नीशियम कार्बोनेट बनेगा। तो उसके लिए तो आपको सरफेस के अंदर जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, जो सब सरफेस में हम लोग हैं वो हाइड्रोडायनेमिक ट्रैपिंग से कर सकते हैं या फिर सॉल्युबिलिटी ट्रैपिंग से कर सकते हैं, और जनरली जो इन दोनों का ही आपस में कॉम्बिनेशन है वो ही मोस्ट इफेक्टिव रहता है। ठीक, चलिए इसके बाद देखते हैं Carbon Sink. ठीक है, Carbon Sink में देखिए सबसे पहले यहां पर कुछ आपको कलर के नाम दिख रहे हैं, जैसे कि ब्लैक, ब्राउन। ठीक है, अब ब्लैक Carbon और ब्राउन Carbon क्या होता है ये हमें पता है, ठीक है, हमने पहले पढ़ा हुआ है। और यहां पर यह चीज लिखी है कि ब्लैक Carbon और ब्राउन Carbon जो है वो कंट्रीब्यूट करता है एटमॉस्फेरिक ग्रीन हाउस गैसेस को। मतलब एक तरीके से आप समझिए कि जो ब्लैक और ब्राउन Carbon है they have negative impact on the environment. ठीक है, नेगेटिव इंपैक्ट होगा इसका क्योंकि ये ग्रीन हाउस गैस को कंट्रीब्यूट कर रहा है। दूसरी तरफ जो बाकी दो कलर आपको और दिए गए हैं that is your green and blue. ठीक है, मैं कोशिश करता हूं इनको कलर करने की इसी से। ये हो गया आपका ग्रीन और ये हो गया आपका ब्लू। ठीक है, तो ग्रीन और ब्लू जो Carbon है ये क्या करते हैं, they sequestrate the atmospheric green house gases. तो आप कह सकते हैं कि जो ब्लू और Green Carbon है they have positive impact on the environment. ठीक है, क्योंकि ये Carbon की सिक्वेस्ट्रेशन कर रहे हैं, यानी कि Carbon का कैप्चर एंड स्टोरेज कर रहे हैं। ठीक, अब हम समझेंगे ब्लैक और Blue Carbon, ये सॉरी ब्लैक और ब्राउन Carbon तो हम पहले पढ़ चुके हैं, ग्रीन और Blue Carbon क्या होता है इसके बारे में हम लोग एक एक करके समझते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं Green Carbon. अब ग्रीन से आपको थोड़ा बहुत आई थिंक आइडिया लग जाना चाहिए कि व्हाट इज ग्रीन, ठीक है, और ब्लू से भी लगना चाहिए। ग्रीन बेसिकली आप समझ सकते हैं क्या होगा, हमारा जो वेजिटेशन का पार्ट होता है, प्लांट्स होते हैं, दे आर ग्रीन, तो वही Green Carbon है, ठीक है ना। Green carbon is the carbon removed by photosynthesis and stored in the plants and soil of natural ecosystem and is a vital part of the global carbon cycle. बिल्कुल ऑब्वियस है, ठीक है ना, बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है कि ग्रीन क्या होगा, हमारे प्लांट्स होंगे, हमारी सॉइल होगी, ठीक है, और वहां पर Carbon कैसे आएगी, फोटोसिंथेसिस से, तो that is only the green carbon, ठीक। Many plants and most crops have short lives and release much of their carbon at the end of each season. कुछ प्लांट्स और बहुत सारी क्रॉप्स ऐसी होती है, क्योंकि क्रॉप्स क्या होती हैं आपको पता है कि जैसे इंडिया में ही अगर हम मेजर क्रॉपिंग सीजन की बात करें तो खरीफ की फसल है, रबी की फसल है, ठीक है। हर फसल कितने टाइम रहेगी, दो तीन चार महीने रहेगी, उसके बाद उसको काटा जाएगा, तो उनकी लाइफ तो छोटी है। ऐसा तो नहीं है कि आपने एक बार क्रॉप कोई उगा दिया, आपने रबी की फसल उगा दी, आपने खरीफ की फसल उगा दी तो वो पांच साल तक चल रही है, ऐसा तो नहीं है, है ना। तो उनकी क्या है, लाइफ जो है वो शॉर्ट है, और जब उनका सीजन खत्म होता है तो वो बहुत सारा Carbon क्या करते हैं, वो Carbon को रिलीज करते हैं, ठीक है। लेकिन जो फॉरेस्ट का बायोमास है that accumulates carbon over decades and centuries. Forest biomass है, फॉरेस्ट में मतलब बड़े-बड़े पेड़ हो रहे हैं। अब बड़े-बड़े पेड़ों को तो आप हर साल नहीं काटेंगे, हर तीन महीने में नहीं काटेंगे, है ना। अगर आप हर तीन महीने में काटेंगे तो वो पेड़ तो बनेगा ही नहीं, या फिर आप उसको तो डिफॉरेस्टेशन कहेंगे। तो फॉरेस्ट का जो बायोमास है वो Carbon को ओवर डिकेड्स यानी कि दशकों तक और सेंचुरीज यानी कि सदियों तक उसको क्या करके रखता है, एक्यूमुलेट करके रखता है, ठीक। इसके बाद carbon can accumulate large, sorry, forests can accumulate large amount of CO2 in relatively short periods, typically several decades. जो फॉरेस्ट है उस पर बहुत ज्यादा Carbon क्या हो सकता है, स्टोर हो सकता है रिलेटिवली शॉर्ट पीरियड्स में ही। टिपिकली आप मतलब शॉर्ट पीरियड का मतलब कितना है, एक दो, दो दिन या एक साल दो साल नहीं है, कुछ डिकेड्स में, ठीक है। इसके बाद afforestation and reforestation are measures that can be taken to enhance biological carbon sequestration. Carbon sequestration को हम लोग क्या कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, इनहेंस कर सकते हैं। कैसे? एफॉरेस्ट्रेशन करके, मतलब एफॉरेस्ट्रेशन और रिफॉरेस्टेशन, मतलब जहां पर जंगल नहीं है, ठीक है, वहां पर हम लोग फॉरेस्ट्रेशन करें, दैट इज एफॉरेस्ट्रेशन। रिफॉरेस्टेशन मतलब जहां पर पहले जंगल था, हमने उसको काट के डिफॉरेस्टेशन कर दिया है, तो वापस से अगर हम पेड़ लगाएं, दैट इज रिफॉरेस्टेशन, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, हम लोग एफॉरेस्टेशन और रिफॉरेस्टेशन करेंगे तो उससे क्या होगा, हमें पता है कि फॉरेस्ट जो है वो काफी ज्यादा मात्रा में Carbon डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, तो उससे Carbon Sequestration की प्रोसेस को इनहेंस किया जा सकता है, ठीक है। This is all about your green carbon, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि Blue Carbon क्या होता है, अब फिर से वही बात है, ऑब्वियस सा टर्म है ब्लू, ठीक है। ब्लू क्या होता है? Blue carbon refers to the coastal, aquatic and marine carbon sinks held by the indicative vegetation, marine organism and sediments. यानी कि जो हमारा मैरीन यानी कि पानी वाला जो एरिया है, कोस्टल हो सकता है, एक्वेटिक या मरीन इकोसिस्टम Carbon सिंक्स हो सकते हैं, जहां पर कुछ वेजिटेशन है, कुछ मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं और सेडिमेंट्स हैं, ये क्या करेंगे, Carbon को स्टोर करेंगे। In particular coastal ecosystem such as tidal marshes या फिर mangroves and sea grasses remove carbon from the atmosphere and ocean, storing it in plants and depositing it in the sediments below them by natural process. तो ये ऐसा करते हैं कि उसको स्टोर करते हैं पहले तो प्लांट में और उसके बाद अपने जो नीचे सेडिमेंट है वहां पर इसको क्या करते हैं, डिपॉजिट कर देते हैं। ठीक, These coastal ecosystems are very efficient at sequestering and storing carbon. Each square mile of these systems can remove carbon from the atmosphere and oceans at a rates higher than each square mile of mature tropical forest. ठीक है, यानी कि जो हमारा Green Carbon है, ठीक है, Green Carbon हमारा कम एफिशिएंट है आप कह सकते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि Blue Carbon जो है वो ज्यादा एफिशिएंट है as compare to Green Carbon in Carbon Sequestration. ठीक, ये स्टेटमेंट भी आप ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, furthermore coastal ecosystems have been found to store huge quantities of carbon in organic rich sediments. जो ऑर्गेनिक रिच सेडिमेंट्स होते हैं वहां पर भी काफी ज्यादा क्वांटिटी में Carbon को स्टोर किया जा सकता है, up to 5 times more carbon than many temperate and tropical forest. तो टेम्परेट फॉरेस्ट है या ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, उनके कंपैरिजन में भी यहां पर काफी ज्यादा मात्रा में क्या हो सकता है, Carbon का स्टोरेज हो सकता है। और ये जो इकोसिस्टम्स हैं, कौन से जो हमारे कोस्टल इकोसिस्टम्स वगैरह हैं, वो सभी कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं एक्सेप्ट एंटार्क्टिका, क्योंकि एंटार्क्टिका में तो आपको पता है कि ओवरऑल फ्रोजन है, तो वहां पर ये चीजें नहीं है, लेकिन बाकी हर जगह पर ये पाए जाते हैं। ठीक, अब इसके बाद ये जो Blue Carbon इकोसिस्टम है ये इंपॉर्टेंट क्यों है, इसको देखिए। Preventing degradation and destruction and promoting restoration of coastal ecosystem is a significant tool to mitigate climate change. ये जो Blue Carbon मतलब हमारा जो कोस्टल इकोसिस्टम, जो मरीन इकोसिस्टम है वो है, तो हमें क्या करना है कि उसकी डिग्रेडेशन जो हो रही है, ठीक है, उसकी जो हालत खराब हो रही है, डिग्रेड हो रहा है, उसको प्रिवेंट करना है, उसका डिस्ट्रक्शन जो उसको नुकसान पहुंच रहा है उसको भी प्रिवेंट करना है, और साथ ही साथ जो हमारा कोस्टल इकोसिस्टम है उसके रिस्टोरेशन को प्रमोट करना है, उसको बढ़ावा देना है, ताकि हम क्या कर सके, जो क्लाइमेट चेंज है उससे लड़ सकें, उससे निपट सकें। ठीक, the coastal ecosystems of mangroves, tidal marshes and sea grasses are some of the most rapidly disappearing natural systems on earth. ठीक, अब देखिए एक तरीके से तो हम ये समझ रहे हैं कि ये Blue Carbon जो है ज्यादा एफिशिएंट है, ये ज्यादा Carbon को स्टोर कर सकता है, और दूसरी तरफ से नुकसान हम इसको पहुंचा रहे हैं, ये most rapidly disappearing natural system है। तो आप समझ सकते हैं कि जो चीज हमारे लिए फायदेमंद है हम उसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये कितनी एक तरीके से आप समझिए कि मूर्खता वाली बात है, है ना, कि जिस चीज से हमें फायदा हो रहा है, हमें पता है कि जैसे आप इसको एक ह्यूमन के तौर पे लीजिए कि आपको पता है कि आपको ये खाने से फायदा होगा, लेकिन आप फिर भी नहीं खाएंगे। आपको पता है कि ये खाने से आप बीमार पड़ेंगे तो आप वही चीज खा रहे हैं, है ना। ये एक तरीके से मूर्खता है, ये और कुछ नहीं है, ये सिंपली मूर्खता है। इसको अगर आप समझ जाएं, आप हम सब लोग अगर मिलकर समझ जाएं तो हम ये प्रॉब्लम को बचा सकते हैं, इसको रोक सकते हैं। ठीक, अब when lost they not only stop sequestering carbon but also release their stores of carbon and become new sources of climate change, causing carbon emissions which can last for centuries. अब देखिए प्रॉब्लम देखिए, जैसे होता है ना कि किसी के पास, मतलब इसको चलिए ऐसे ही समझते हैं जो यहां पर दिया हुआ है कि सिक्वेस्ट्रिंग Carbon, यानी कि जब अगर ये खत्म हो जाएंगे, अगर इनका हम कह रहे हैं ये डिसअपियर हो रहे हैं, अगर ये खत्म हो जाएंगे तो सबसे पहली बात तो क्या होगी कि इस पे हम Carbon को स्टोर कर सकते हैं। अब जब ये खत्म हो गया तो स्टोर कहाँ करेंगे, तो स्टोर तो नहीं कर सकते, पहली बात, पहला नुकसान। दूसरा नुकसान ये कि जितना Carbon इनके पास स्टोर है, जैसे ही ये सारा का सारा खत्म होगा, ये जितना Carbon इनके पास स्टोर है वो भी ये क्या कर देंगे, ये सारा का सारा Carbon रिलीज कर देंगे। और ये एक क्लाइमेट चेंज जो है, जो न्यू सोर्स है क्लाइमेट चेंज का, या आप कह सकते हैं जो ग्लोबल वार्मिंग का या Carbon एमिशन का, ये एक नया ही सोर्स बन जाएंगे। और इतना ज्यादा ये Carbon एमिट कर देंगे जो इन्होंने अभी तक स्टोर करके रखा होगा, जो कि सेंचुरीज तक लास्ट कर सकता है। तो आप समझिए, हमें सिर्फ जितना हमारे पास अभी इस तरीके का जो Blue Carbon, जो Blue Carbon इकोसिस्टम है उसको बचाना है, सिर्फ इतना ही नहीं करना है, बल्कि हमें और ज्यादा उसको बढ़ाना है, ठीक है, उसको रिस्टोर करने की कोशिश भी करनी है, उसका डिग्रेडेशन और डिस्ट्रक्शन को भी कम करना है, ठीक है, क्योंकि डिग्रेडेशन और डिस्ट्रक्शन को अगर हम कम करेंगे तो उससे क्या होगा कि जितना Carbon इनमें स्टोर है वो तो वहीं रहेगा, बाकी और अगर हम इसको बढ़ाते चले जाएंगे तो उससे क्या होगा कि ये बाकी Carbon भी स्टोर कर सकता है, ठीक है। I hope कि ये चीजें आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो रही होंगी और इनमें से कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो आपको I think रटनी पड़े, है ना, रटना कुछ नहीं है, समझ के चलिएगा, बिल्कुल चीजें बहुत ही आसान है, ठीक। इसके बाद अगला देखिए, एक इसी से रिलेटेड एक इनिशिएटिव है, that is your Blue Carbon Initiative. Blue Carbon Initiative is the first integrated programme with the comprehensive and coordinated global agenda focused on mitigating climate change through the conservation and restoration of coastal marine ecosystems. ठीक है, इसका एक कॉम्प्रिहेंसिव और कोऑर्डिनेटेड ग्लोबल एजेंडा है जो क्लाइमेट चेंज से निपटना चाहता है, और कैसे कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन ऑफ मरीन इकोसिस्टम, यानी कि जो हमारा कोस्टल मरीन इकोसिस्टम्स है उसको कंजर्व करना है और रिस्टोर करने को लेकर ये एक फर्स्ट इंटीग्रेटेड प्रोग्राम जो है वो बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद इंटरनेशनल कोऑपरेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो Conservation International that is CI, the IUCN that is International Union for Conservation of Nature, the Intergovernmental Oceanic Commission that is IOC of UNESCO, ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं, ये गवर्नमेंट्स के साथ, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के साथ, non governmental and international organisations के साथ और कम्युनिटीज के साथ थ्रू आउट द वर्ल्ड ये क्या कर रहे हैं, कोलैबोरेशन कर रहे हैं। और क्यों कर रहे हैं, देखिए ये कोलैबोरेशन इसलिए कर रहे हैं ताकि मैनेजमेंट अप्रोचेस बनाई जा सके, Financial incentives and policy mechanisms बनाए जा सके for ensuring conservation and restoration of coastal blue carbon ecosystem. ठीक है, ताकि जो हमारा कोस्टल Blue Carbon इकोसिस्टम है उसको हम क्या कर सकें, उसके कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन को हम सुनिश्चित कर सकें या इंश्योर कर सकें। ठीक, हम इंगेज कर सकें local, national and international governments को to ensure policies and regulation support coastal blue carbon conservation, management and financing. ठीक है, इसके बाद coastal carbon accounting, coastal carbon accounting को लेकर हम कुछ कॉम्प्रिहेंसिव मेथड्स डेवलप कर सकें। ठीक है, develop incentive mechanism such as carbon payment schemes for blue carbon project. Blue carbon project के लिए हम Carbon पेमेंट स्कीम वगैरह कुछ बना सकें, उसको डेवलप करने के लिए भी ये काम चल रहा है इंटरनेशनल लेवल पर। ठीक है, इसके बाद है implement projects around the world that demonstrate the feasibility of coastal blue carbon accounting, management and incentive agreements. ठीक है, कुछ इस तरीके के प्रोजेक्ट जो है वो चल रहे हैं ताकि इस तरीके की फिजिबिलिटी को क्या किया जा सके, डेमोन्स्ट्रेट किया जा सके। अगला है support scientific research into the role and importance of coastal blue carbon ecosystem for climate change mitigation. ठीक है, Carbon जो कोस्टल Blue Carbon इकोसिस्टम है उसके इंपॉर्टेंस और रोल को रिसर्च करने के लिए, उसको सपोर्ट करने के लिए उस रिसर्च को भी इंटरनेशनल लेवल पर सारे के सारे ये जो बॉडीज हैं, ये government, non government research institutions, इन सब के साथ मिलकर क्या कर रही है, एक कोलैबोरेशन कर रही है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम एक और टर्म जो कि और बहुत इंपॉर्टेंट है, that is known as carbon credit. अब ये Carbon Credit क्या है, देखिए, carbon credit is a tradable certificate. ये एक ट्रेडेबल सर्टिफिकेट है या परमिट है representing the right to emit one ton of carbon और Carbon डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट। ठीक है, यानी कि जिसके पास ये परमिट है, ठीक है, जिसके पास ये सर्टिफिकेट या परमिट है, उसके पास अधिकार है कि वो एक टन जो Carbon या Carbon डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट है उसको एमिट कर सकता है। अब one ton credit, one carbon credit is equal to one ton of carbon dioxide और in some markets carbon dioxide equivalent gases, क्योंकि हमेशा ऑब्वियसली बात है सिर्फ और सिर्फ Carbon डाइऑक्साइड ही एमिट नहीं होती है, है ना, और भी बहुत सारे एमिशंस होते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस हैं, तो उनका हम जो है क्या करते हैं, Carbon डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट निकालते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग ये Carbon Credit सेट किया जाता है। ठीक है, अब how does one earn a carbon credit, अब कोई भी व्यक्ति जो है उसको ये Carbon Credit कैसे मिलेगा। देखिए, an organisation which produces one ton less of carbon और carbon dioxide equivalent than the standard level of carbon emission allowed for its output और activity earns a carbon credit. अब इसको समझना है कि Carbon Credit का मतलब क्या है। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट है तो आप Carbon को क्या कर सकते हैं, एमिट कर सकते हैं। पहली बात तो यह है ये सर्टिफिकेट आपको ऐसे नहीं मिलेगा, ठीक है ना।
आप एग्जाम में है या कहीं पर भी है या बचपन में भी है, आपको सर्टिफिकेट कब मिलता था, प्राइज कब मिलता था? जब आप अच्छा करते थे तब प्राइज मिलता था, या पहले प्राइज मिल जाता था उसके बाद आप अच्छा करते थे? ऐसा नहीं है, है ना। तो सर्टिफिकेट कब मिलेगा? जब आप अच्छा काम करेंगे तब आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। तो यहां पर क्या है कि एक standard level of carbon emission है, मतलब हर तरीके की इंडस्ट्री, हर तरीके की एक्टिविटीज के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स बनाए गए हैं कि इस इंडस्ट्री में जो है इससे ज्यादा Carbon एमिशन नहीं होना चाहिए, ठीक है, इस एक्टिविटी में इससे ज्यादा Carbon एमिशन नहीं होना चाहिए। तो अगर उस standard level of carbon emission से क्या हो रहा है, एक टन कम Carbon अगर एमिट हो रहा है, ठीक है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर उससे एक टन कम Carbon या Carbon डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट रिलीज कर रही है, प्रोड्यूस कर रही है, तो वो फिर एक Carbon Credit अर्न कर सकती है। यानी कि उसके पास ये सर्टिफिकेट है। सर्टिफिकेट के क्या दिखाएगा, आप, आपकी अच्छाई बताएगा कि देखिए मेरे पास अगर एक Carbon Credit है, इसका मतलब मैंने जो स्टैंडर्ड लेवल ऑफ एमिशन था उससे भी एक क्रेडिट या एक टन जो है Carbon कम प्रोड्यूस किया है, ठीक है, इस बात को समझेंगे। इसके बाद अब ये कैसे हेल्प करता है, इसका बेसिकली मतलब क्या है, इससे आप समझ सकते हैं कि सर्टिफिकेट अगर है किसी के पास तो ये अपने आप में अच्छी बात है, और सर्टिफिकेट अगर किसी के पास है तो मतलब वो उतना ही Carbon एमिशन कम कर रहा है, ठीक है। तो देयर बाय हम Carbon एमिशन को कम करना हमारा टारगेट है। सर्टिफिकेट देना तो एक तरीके से आप कह सकते हैं एक इंसेंटिव है, ठीक। अब देखिए यहां पर क्या है, countries which are the signatories to the Kyoto protocol under the UNFCCC। अब ये क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, यूएनएफसीसीसी क्या है, ये हम सब आगे जाके पढ़ेंगे। इन्होंने कुछ गैस एमिशन के नॉर्म्स बना रखे हैं, ठीक है, for their companies to be met by 2012। In such cases a company has two ways to reduce emissions. तो कंपनीज के पास दो तरीके हैं अपने एमिशंस को कम करने के। अब वो क्या है, it can reduce the greenhouse gases by adopting new technology और improving upon the existing technology to attain the new norms for emission of gases, ठीक है। जैसे आपको मैं एक सिंपल एग्जांपल के तौर पर बताऊं, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कि कभी-कभी गवर्नमेंट इस तरीके की पॉलिसीज लाती है कि जो 20 साल पुराने या 25 साल पुराने व्हीकल्स हैं उनको आप यूज नहीं कर सकते, उनको सड़क से हटाना है। क्यों? क्योंकि जो पुराने व्हीकल्स हैं उनमें पुरानी टेक्नोलॉजी का इंजन लगा हुआ है, ठीक है ना, B S one, B S two का इंजन लगा हुआ है, ठीक है, या उससे भी कुछ पुराने हैं, तो उसमें क्या हो रहा है, जो एग्जॉस्ट निकलता है वो काफी ज्यादा है, ठीक है, पॉल्यूशन उससे काफी ज्यादा होता है। बल्कि आप उसको अगर नई टेक्नोलॉजी से क्या करें, नई टेक्नोलॉजी से रिप्लेस करें, तो फिर वो चीजें क्या हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी। जैसे आपने ये चीज देखी होंगी कि B S three, B S four, अभी तो बी एस सिक्स चल रहा है, है ना, तो ये सारे के सारे क्या है, ये पॉल्यूशन कम करने के या एमिशन को कम करने के ही तरीके हैं। तो यहां पर भी वही लिखा गया है कि आप ग्रीन हाउस गैसेस को कम करें। कैसे? या तो आप जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसको अडॉप्ट करें, या फिर जो आपकी एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है उस पर इंप्रूव करें, ठीक है, ताकि आप जो नए नॉर्म सेट किए गए हैं एमिशन ऑफ गैसेस को उसको अटेन कर सकें। पहला तो यह है। दूसरा है It can tie up with developing nations and help them set up new technology that is eco friendly. ठीक है, या फिर अगर आपके पास ये सारी प्रॉब्लम नहीं है कि आपके पास ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन नहीं हो रहा है, जैसे मान लीजिए कुछ डेवलप्ड कंट्रीज ऐसी हैं कि जहां पर ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन बहुत कम होता है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो डेवलपिंग नेशंस हैं जहां पर इस तरीके की टेक्नोलॉजी नहीं है या जहां पर जिनके पास इन सब नई चीजों के लिए पैसा नहीं है रिसर्च वगैरह करने के लिए, तो आप उन डेवलपिंग नेशंस के साथ टाई अप कर सकते हैं और उनके साथ उनको मदद कर सकते हैं कि नई टेक्नोलॉजी को सेटअप किया जाए जो कि इको फ्रेंडली हो, thereby helping the developing country और इट्स कंपनीज अर्न क्रेडिट्स। तो उससे क्या होगा कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, अब ऑब्वियस सी बात है अगर आप डेवलप्ड कंट्री हैं, आपके पास ग्रीन हाउस एमिशन नहीं हो रहा है या बहुत कम हो रहा है, तो आपके पास तो क्रेडिट ऑब्वियसली बहुत ज्यादा होंगे, ठीक है ना। आप उस क्रेडिट को जो डेवलपिंग नेशंस हैं वहां पर बहुत ज्यादा ये चीजें हो रही होंगी, एमिशन हो रहा होगा, तो उनके पास बेचारों के पास क्रेडिट नहीं होगा। अब क्रेडिट नहीं मिलना वो अलग चीज है। यहां पर बेसिकली आप ये नहीं कहेंगे कि आपके पास दो सर्टिफिकेट है, दूसरे के पास चार सर्टिफिकेट है या आपके पास छह है तो आप the best है, ऐसा नहीं है। यहां पर सर्टिफिकेट की गिनती नहीं है, सर्टिफिकेट तो जस्ट एक इंसेंटिव के तौर पर दिया जा रहा है। मेन मुद्दा क्या है? मेन मुद्दा है हमें Carbon का एमिशन कम करना है। अगर इंडिया में Carbon एमिशन हो रहा है तो चाइना खुश नहीं हो सकता कि मेरे पास दो क्रेडिट है, इंडिया के पास एक भी नहीं है, ठीक है, तो का इंडिया में तो क्या कहते हैं ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है। ऑब्वियस सी बात है कि अगर इंडिया में ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है तो वो चाइना में भी जाएगा, या सिमिलरली चाइना के पास अगर ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है तो वो इंडिया में भी आएगा, है ना। मतलब एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ठीक है, इसको दिल पे मत लीजिएगा, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। इंडिया चाइना की बात है सुन के लोग आजकल थोड़ा सा ज्यादा ही इमोशनल हो जाते हैं, तो वो, वो सारा मकसद नहीं है हमारा। हमारा मकसद है कि चीजों को जो यहाँ पर दी गई है उनको समझाना, ये लाइन में जो अंतर लिखा गया है, जो चीजें लिखी गई है उनको समझना, ठीक है। तो इंडिया चाइना तो मैंने ऐसे ही बोल दिया, मुझे मतलब ऐसे ही नाम याद आया एकदम से जुबान पे, तो ठीक है, बाकी इसमें भावुक होने की या इमोशनल होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए आगे देखिए, This credit becomes a permit for a company to emit the greenhouse gases in its own country. However, only a portion of carbon credits of the company in developing country can be transferred to the company in developed countries. ठीक है, यानी कि अगर किसी के पास ये परमिट है या ये सर्टिफिकेट है तो उससे क्या होगा कि वो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कर सकते हैं। मतलब कितना लेवल तक है वो सेट है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर उतने लेवल तक आप एमिशन करेंगे तभी आपके पास सर्टिफिकेट रहेगा, ठीक है। और इसमें से क्या है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज की कंपनीज हैं उनके पास थोड़ा बहुत अधिकार होते हैं कि वो अपना सारा का सारा जो Carbon क्रेडिट्स है उसको ट्रांसफर नहीं कर सकते डेवलप्ड कंट्रीज के कंपनीज को, ठीक है। इसके बाद डेवलपिंग कंट्रीज की अगर हम बात करें तो developing countries like India and China are likely to emerge as the biggest sellers and Europe is going to be the biggest buyers of carbon credit, ठीक है। Carbon Credit का जो बिगेस्ट सेलर है वो इंडिया और चाइना बनने वाला है, ठीक है, और यूरोप जो है वो बिगेस्ट बायर बन सकता है। Last year global carbon credit trading की अगर हम बात करें तो वो लगभग पांच बिलियन डॉलर की थी, जिसमें से जो इंडिया का कंट्रीब्यूशन है वो अराउंड एक बिलियन डॉलर का रहा है। China is currently the largest seller of carbon credits, controlling about 70% of the market share. ठीक है, चाइना जो है वो आज की डेट में अगर हम बात करें तो Carbon Credit बेचने वाला सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा Carbon Credit बेचने वाला देश बन रहा है। ठीक है, carbon like any other commodity has been has begun to be traded on India's multi commodity exchange. India का जो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज है यानी कि जो एमसीएक्स है, वहां पर भी Carbon ट्रेडिंग हो रही है। ठीक है, और एमसीएक्स जो है that has become the first exchange in Asia to trade carbon credits. वहां पर Carbon क्रेडिट्स की भी ट्रेडिंग जो है वो देशों के बीच में हो रही है। ठीक है, I hope यहां तक आप चीजों को बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक, इसके बाद इसमें कुछ और टर्म्स हैं रिलेटेड टू दिस ओनली कि Carbon क्रेडिट्स को लेकर या Carbon की जो ट्रेडिंग है उसमें कुछ ऑफसेटिंग वगैरह के कुछ टर्म्स हैं और एक जो चीजें और हैं जिसको लेकर हम लोग अगले लेक्चर में इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और वहां पर ये चैप्टर जो है कंप्लीट भी हो जाएगा। उसके बाद फिर हम अगले उसके आगे के लेक्चर से जो है आगे आने वाले चैप्टर्स को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is OOkul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप वीडियोस के नीचे जो कमेंट सेक्शन है वहां पर भी अपने डाउट्स, अपने क्वेरीज हमसे पूछ सकते हैं। और हाँ, अपने फीडबैक देना आप बिल्कुल ना भूलिएगा, सो that कि अगर हमें कहीं पर भी कुछ महसूस होता है आपके फीडबैक्स को देखकर तो हम ज़रूर अपने आने वाले कोर्सेज में और आने वाले लेसन्स में ज़रूर इंप्रूव करेंगे। इस पूरे की पूरी वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर जाके आप उस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। कोर्स को एनरोल करने में या कोर्स को एक्सेस करने में हमारी वेबसाइट के थ्रू अगर आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं आप, तो आइदर आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर जो हमारी ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, उस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी आप हमें जितने भी सोशल मीडिया है यानी कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर, सब जगह पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और जो भी अपनी बात आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं, चाहे कोई भी डाउट्स है, कोई क्वेरीज है, कोई फीडबैक्स हैं, कुछ भी आप हमें बताना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें, तो वो आप इन प्लेटफॉर्म्स के जरिए भी कर सकते हैं। चलिए, तो मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.